के एम न्यूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है आप देख रहे हैं के एम न्यूज साथियों आज मैं अपने चैनल के माध्यम से एक ऐसे शक्स की कहानी से रुबरू कराता हूँ जो विगत 25 वर्षों से समाज सेवा के माध्यम से जनपर प्रयागराज सहे 258 विधान सभाहंडिया में समाज के प्रतेक शेत्र में अपनी सेवा सहभागिता के द्वारा जन, जन की आवाज बनने के लिए संकल्प पे थें उसी संकल्प के क्रम में समाज सेवी रमेश चतुरवेदी ने युवाओं की समाज, राष्ट्र और राजनीती में महत्वपून भूमिका को देखते हुए 26 दिसंबर 2021 को बे रोजगार, नौजवानों को प्राइवेट कमपनियों के माध्यम से रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने का जो एतिहास से कायोजन किया उससे प्रभावित होकर पूर्व कमिश्णनर सेल टेक्स बी एन दूबे अखंडानन जी महराज भी चतुरवेदी की प्रशन सा मंगल कामना करने से अपने को नहीं रोग पाए सुनते हैं अखंडानन जी को आज यहाँ पर समाज भिकास मंच की और से यहाँ पर जो रोजगार मिले का आवजन किया गया है यह बहुत ही अनूठी पहल है और बड़ा ही सराहनी और सांदार कारे है मैं समझता हूँ हरिया बिधान सवा में इस प्रकार का यह पहला का इक्रम कराया जा रहा है इसके स्रच्चत स्री रमेज भाईच तुर्वेदी जी हैं और आज से नहीं जब से मैं जान रहा हूँ छात्र जीवन से ही यह हमेशा समाज स्रिवा के प्रती गरीगों के प्रती अभाव लोगों के प्रती इनका हमेशा ही सहयों की भावना से इन्होंने कारे किया है और वो आज भी प्रलिशित हो रहा है सबसे महत्पूर बात के है कि आत्मिक समाज में जो सबस्क्री आवाशकता है वो है रुजगार पाने की रुजगार देने की और उस कार को आज किया गया तो यह बहुत ही महत्पूल कार है पर भूत हीते रताह जीतामें वभवान में कहा है जूसरे के हीत में जो रत रहता है वही सची मानुता की सेवा कहलाती है परही सरिस धर्मने भाई पर प्रिया समय अधमाई रमेज भाई चत्रवेडी जी इसी कर रहे हैं यह बहुत बड़ी उनकी प्लब्दी है मेरी इस्वर से कामना है कि वह इसी तरीके से शेवा भाव करते रहें और साथ ही साथ हडिया की पब्लिक से भी अन्रोद करेंगे वह उनको इस शेत्र में आगे बढ़ाती रहे कोई भी कार्य करने के लिए एक मंज की होता है वह महत्पूर होता है कि विसारे कारेयों का संचालन उसी विधान सवाल लखनुज होता है तो हमारी सुबकामनाएं तो हैं ही इस्वर से प्रात्ना भी है कि आपको बिजय स्री दिलाएं ताकि देखिए पॉलिक्स है क्या पॉलिक्स इस एवे तु सर्व लगतार खबरों को देखने के लिए देखते रहे के एम न्यूज हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसे ही अपडेटेड रहे